सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का यूपी की 20 बड़ी खबरों में। देश दुनिया की कुछ खास खबरें हैं, आइए जानते हैं उत्तर प्रदेश की तमाम महत्वपूर्ण खबरें, चाहे वो आपके फायदे की हो या फिर होने वाले नुकसान की हो, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। आप हमारे साथ बने रहिएगा क्योंकि काफी खास खबरें हैं, चाहे वो छात्रों के लिए हो या पीएम किसान सम्मान निधि का हो या फिर राशन कार्ड धारकों के लिए हो, सभी के लिए इंपॉर्टेंट जानकारियां लेकर आए हैं, तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं पहले खबर की। तो यूपी निकाय चुनाव पर मंगलवार तक हाईकोर्ट ने रोक लगा दी है। जी हां, निकाय चुनाव की तारीखों का ऐलान करने पर कल तक हाईकोर्ट की रोक है, मंगलवार तक रोक लगा दी गई है, उसके बाद ही कोई फैसला हो सकता है। आपको बता दें, ओबीसी को आरक्षण देने के नियमों का पूरा ब्यौरा कल हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच में पेश होगा, इसके बाद मामले की सुनवाई होगी। तब तक राज्य निर्वाचन आयोग को निकाय चुनाव की अधिसूचना जारी करने में हाईकोर्ट ने रोका है। वही दोस्तों, वाराणसी ज्ञानवापी प्रकरण में सुनवाई टल गई है। जी हां, 19 दिसंबर को अब अगली सुनवाई होगी। वहीं पर अखिलेश ओवैसी मामले में 22 दिसंबर को सुनवाई होने वाली है। वहीं दोस्तों, यूपी में जीएसटी विभाग की कार्रवाई अगले बहत्तर घंटे तक रोक लगा दी गई है। जी हां, यूपी में जीएसटी विभाग की कार्रवाई पर अगले बहत्तर घंटे तक रोक लग गई है। आपको बता दें, जीएसटी विभाग की टीम लगातार यूपी में अलग अलग जगहों पर ताबड़तोड़ छापेमारी कर रही है, जिससे व्यापारियों के बीच खौफ देखने को मिला और अपनी दुकानें वो बंद किए रहे। लेकिन इस बीच व्यापारी इस छापेमारी का विरोध भी कर रहे हैं और यही कारण है कि जीएसटी विभाग की ओर से अगले बहत्तर घंटे तक इस पर रोक लगा दी गई है। वहीं दोस्तों, अखिलेश यादव का भाजपा पर हमला है, बोले जीएसटी जांच के नाम पर व्यापारियों को परेशान कर रही है सरकार। जी हां दोस्तों, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा, भाजपा सरकार एक ओर प्रदेश की तरक्की के लुभावने सपने दिखाती है, वहीं दूसरी ओर देश की अर्थव्यवस्था में मुख्य भागीदारी निभाने वाले व्यापारी वर्ग का उत्पीड़न करती है। पांच वर्ष बाद उसे होश आया और अब प्रदेश के उद्यमों के विकास के लिए विदेशी उद्यमियों से मदद मांगने जाना पड़ रहा है। इसके साथ ही पीएम किसान योजना को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया है। लाभार्थी सूची में आपको अगर दिख रहा है ऐसा मैसेज तो आपको नहीं मिलेगी तेरहवीं किस्त। बड़ी संख्या में लोगों के नाम पीएम किसान निधि से हटाए जा रहे हैं। ऐसे में अगर आपको भी शंका है तो आप अपना लिस्ट में नाम देख सकते हैं। इस योजना में ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको विजिट करना होगा और जब आप अपना बेनिफिशियरी स्टेटस देखते हैं तो वहां पर अगर आपको केवाईसी नो दिखाता है तो इसका मतलब आपको तेरहवीं किस्त का पैसा नहीं मिलेगा। जी दोस्तों, अगर आपके पीएम किसान योजना की अगली किस्त के स्टेटस में सीडिंग और ई केवाईसी के आगे नो लिखा है तो समझ जाइए कि तेरहवीं किस्त आपके खाते में नहीं आएगी। आपको यहां पे संपर्क करना होगा, आप कॉन्टैक्ट नंबर देख सकते हैं। इसके साथ ही तेरहवीं किस्त जो है वो नए साल की पहली तारीख तक आपके खाते में ट्रांसफर होगी। वही चना तेल नमक को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आ गया है। फ्री राशन में आपको बता दें, चना तेल नमक बीजेपी सरकार दे रही थी, लेकिन इसी को लेकर अखिलेश सरकार ने बीजेपी पर तंज कसा है। दरअसल आपको बता दें, बीजेपी को वोट चाहिए तो मुफ्त में देती है राशन, तेल, चना, नमक, ऐसा अखिलेश यादव का बड़ा बयान सामने आया है। वैसे आपका क्या मानना है कमेंट हमें जरूर कीजिएगा। दरअसल दोस्तों, सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा, भाजपा को जब वोट चाहिए तभी बांटती है राशन। भाजपा को जब वोट चाहिए होता है तभी वो गरीबों को मुफ्त राशन के साथ तेल, चना, रिफाइंड, गुड़, नमक आदि देती है और जब चुनाव समाप्त हो गया है, रिजल्ट आ गया है, जीत गई है, तो उसके बाद राशन देना बंद कर दी है। उन्होंने भाजपा पर तीखा हमला करते हुए आरोप लगाया कि कुछ अमीर दोस्तों को छोड़कर वो सभी को गरीब बनाना चाहती है।
वहीं पर CM Yogi ने मथुरा में कृष्णा नगरी को दिए 822 करोड़ की सौगात, प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन को करेंगे संबोधित। आपको बता दें, मुख्यमंत्री का मथुरा दौरा भले ही भाजपा का प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन दर्शाया जा रहा है, लेकिन हकीकत में यह आगामी निकाय चुनाव की तैयारी का एक हिस्सा है। आपको बता दें, 822 करोड़ की योजनाओं की सौगात दी है मुख्यमंत्री CM Yogi ने। मुख्यमंत्री के आगमन को देखते हुए पुलिस और प्रशासनिक स्तर पर सभी तैयारियां पूरी कर ली गई थी। कार्यक्रम स्थल पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम रहे थे। वहीं पर बॉलीवुड अभिनेता और राजपाल यादव की शूटिंग में हंगामा हुआ है। अभिनेता पर गाली गलौज करने का आरोप है। दरअसल दोस्तों, आपको बता दें क्या पूरा मामला हुआ है। कर्नलगंज में बॉलीवुड अभिनेता राजपाल यादव की फिल्म की शूटिंग के दौरान सोमवार को हंगामा हो गया। प्रतियोगी छात्र बालाजी को स्कूटर से टक्कर लगने पर मारपीट का आरोप लगाया। फिल्म की शूटिंग के लिए अभिनेता व अन्य क्रू मेंबर सोमवार दोपहर एक बजे करीब बैंक रोड चौराहे पर पहुंचे। जिस सीन को शूट करना था उसमें अभिनेता को एक स्कूटर चलाना था। हालांकि स्कूटर जाकर एक छात्र से भिड़ जाता है, जिस पर राजपाल यादव सवार भी होते हैं, लेकिन आपको बता दें उसको चोट भी आती है, जिस वजह से हंगामा होता है। राजपाल यादव ने गाली गलौज की और उनके बाउंसरों ने उस व्यक्ति को पीटा है, ऐसा उनके ऊपर आरोप लगाया गया है। अच्छा, इसके साथ ही स्कॉलरशिप को लेकर भी एक बड़ा अपडेट सामने आ रहा है। स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करने का एक बार और मौका बढ़ गया है, क्योंकि आपको बता दें जो डेट समाप्त हो रही थी अब वो फिर से बढ़ गई है। 26 दिसंबर तक आप कर सकेंगे आवेदन। समाज कल्याण विभाग ने जारी किया है आदेश। आपको बता दें यूपी स्कॉलरशिप की राह देख रहे स्टूडेंट को बड़ी राहत दी गई है। दसवीं से ऊपर की कक्षाओं में पढ़ाई कर रहे गरीब और जरूरतमंद स्टूडेंट को छात्रवृत्ति या फीस भरपाई के लिए आवेदन का एक और मौका दिया गया है। दोस्तों आपको बता दें 19 से 27 जनवरी 2023 तक सही करना होगा हार्ड कॉपी, संस्थान में पुनः सत्यापन के लिए जमा किया जा सकेगा। अब यह है पूरा शेड्यूल। 2 मई 2022 को जारी किए गए शेड्यूल के मुताबिक आवेदन करने वाले छात्रों को 28 दिसंबर तक फंड ट्रांसफर होना था। अब नए शेड्यूल के अनुसार आवेदन करने वाले स्टूडेंट को 20 मार्च 2023 तक स्कॉलरशिप डीबीटी के जरिए खातों में सीधे भेजी जाएगी। यानी जो लोग भी आवेदन कर रहे हैं उनको मार्च महीने में पैसा मिलेगा डीबीटी के माध्यम से, और 26 दिसंबर तक आवेदन की डेट को बढ़ा दिया गया है। वहीं पर दोस्तों शीतलहर का कहर है, क्योंकि बरेली में शीतलहर पड़ रही है। न्यूनतम तापमान 10 डिग्री तक पहुंच गया। यूपी में सबसे ठंडा मौसम बिजनौर का और सबसे गर्म बनारस और प्रयागराज रहा है। बरेली में अब शीतलहर जैसा मौसम शुरू हो चुका है। सोमवार रात में जैसे ही तापमान में गिरावट के बीच हल्की हवा शुरू हुई तो ठिठुरन बढ़ने लगी। इससे पहले सोमवार को दिन में अधिकतम तापमान 21 डिग्री था, लेकिन देर रात तक न्यूनतम तापमान 10 डिग्री तक चला गया और मंगलवार को सुबह के तापमान 10 डिग्री से नीचे है। 15 दिसंबर के बाद अब कड़ाके की ठंड पड़ेगी, जिसमें तापमान 8 डिग्री से 9 डिग्री तक पहुंचेगा। आप यहाँ पे यूपी के मुख्य शहरों का सोमवार का तापमान देख सकते हैं। अच्छा, वहीं पर मोदी की हत्या की बात करने वाला कांग्रेस नेता गिरफ्तार हुआ है। पटेरिया के घर सुबह साढ़े पांच बजे पुलिस पहुंची, पार्टी भी नोटिस देगी। दरअसल मोदी की हत्या की बात करने वाले एमपी के कांग्रेस नेता और पूर्व मंत्री राजा पटेरिया को मंगलवार सुबह साढ़े पांच बजे उनके घर से गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस पटेरिया को जेएमएफसी कोर्ट पवई में पेश करेगी। पटेरिया ने ग्यारह दिसंबर को एक सभा में कहा था, अगर लोकतंत्र को बचाना है तो मोदी की हत्या को तत्पर रहना होगा, द सेंस हराने का काम करना होगा। फिलहाल पटेरिया ने माफी मांगी है। कांग्रेस सरकार भी नोटिस जारी कर सकती है पटेरिया के ऊपर।
अच्छा, इसके साथ ही दोस्तों ट्विटर ब्लू सर्विस सोमवार को रिलॉन्च होगा। सब्सक्रिप्शन वाले यूजर को ब्लू चेक मार्क मिलेगा, एचडी वीडियो भी अपलोड कर सकेंगे। जी हां दोस्तों, ट्विटर अपनी ब्लू सर्विस को सोमवार को लॉन्च करने जा रहा है। ट्विटर के ऑफिशियल हैंडल पर इसका ऐलान किया गया है। इस सब्सक्रिप्शन सर्विस में सरकार, कंपनियों और आम लोगों को अलग अलग रंग के बैच मिलेंगे। कंपनियों को गोल्ड चेक, सरकार को ग्रे चेक और आम नागरिकों को ब्लू टिक मिलेगा। इसके अलावा सभी चेक एक्टिवेट होने से पहले मैनुअली चेक किए जाएंगे। आपको बता दें, भारत में ब्लू सब्सक्रिप्शन के लिए चुकाने होंगे सात सौ उन्नीस रुपए। तो दोस्तों खरमास 16 दिसंबर से 14 जनवरी तक है। इस दौरान पूजा पाठ और दान करने की परंपरा है। खरमास में क्या करें क्या नहीं, इसको भी आप जान लीजिए, क्योंकि पौराणिक ग्रंथों में मुताबिक खरमास के दौरान शुभ काम नहीं किया जाता। यही कारण है कि शादी वगैरह भी अब नहीं होगी 16 दिसंबर से 14 जनवरी तक। जी हाँ दोस्तों, खरमास में दान का महत्व है, दान कीजिएगा। खरमास में कर सकते हैं आप खरीदारी। खरमास में नए कपड़े, ज्वेलरी, मकान, वाहन, रोजमर्रा की जरूरी चीजों की खरीदारी के साथ ही उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस महीने नए रत्न आभूषणों की खरीदारी तो कर सकते हैं, लेकिन खरमास में इन्हें धारण नहीं कर सकते। ना करिए ये शुभ काम, जैसे कि किसी भी प्रायोजन, व्रत, उपवास की शुरुआत ना करिए, उद्यापन ना करिए, यज्ञोपवीत ना करिए, विवाह, प्रथम तीर्थ यात्रा भी ना करें। यानी इन सभी चीजों में क्या करना है क्या नहीं करना मैंने आपको बता दिया है। फिलहाल खरमास 16 दिसंबर से लग रहा है, जो 14 जनवरी तक रहेगा। दोस्तों वहीं पर सौर ऊर्जा से मिलेगी उद्योगों की शक्ति। जी हां, CM Yogi ने थर्मल और हाइड्रो पावर पर निर्भरता कम करने के दिए हैं निर्देश। यूपी में बढ़ती ऊर्जा जरूरतों को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बिजली उत्पादन के लिए अफसरों को थर्मल और हाइड्रो पावर पर निर्भरता कम करने का निर्देश दिया है। उत्तर प्रदेश में अगले पांच वर्षों में बिजली की खपत तिरपन हजार मेगावाट हो जाएगी, जो हर साल सोलह परसेंट की दर से बढ़ेगी। ऐसे में योगी सरकार पारंपरिक ऊर्जा प्रणाली थर्मल हाइड्रो पावर पर निर्भरता कम करने की दिशा में तेजी से आगे बढ़ रही है। इसकी मुख्य वजह थर्मल हाइड्रो पावर के जरिए बिजली उत्पादन में आने वाली भारी भरकम खर्च से बचने और प्रदूषण के बढ़ते स्तर को कम करना है। यूपी न्यूज में आपको बता दें, 2017 के बैच के आईपीएस अफसरों को एसपी बनने का इंतजार है। पिछले महीने सीएम से की थी मुलाकात। 2017 बैच के एक दर्जन से अधिक अफसरों को अब इस बात का इंतजार है कि अभी तक वो पुलिस अधीक्षक के पद पर तैनाती नहीं मिली है। तेरह अफसरों ने बीते महीने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की थी। वहीं पर यूपी गोल्ड प्राइस जान लीजिए, क्योंकि कानपुर, आगरा और बरेली में सोना चांदी दोनों में गिरावट हुई है। गोरखपुर में सोना स्थिर है फिलहाल। आपको बता दें, भारतीय सराफा बाजार में सोमवार यानी 12 दिसंबर को सोना और चांदी में रेट जारी कर दिया गया है और 13 दिसंबर को भी सेम वही रेट रहा है। कानपुर, आगरा और बरेली में सोना चांदी दोनों में गिरावट दर्ज की गई है। शनिवार को सोना तिरपन हजार पांच सौ रुपए प्रति दस ग्राम, चांदी पैंसठ हजार पांच सौ रुपए प्रति किलो रही है। सोमवार को सोना तिरपन हजार चार सौ और चांदी पैंसठ हजार दो सौ रुपए किलो रही है। आगरा में सोना चांदी दोनों में गिरावट देखी गई है। सोना जो है शनिवार को तिरपन हजार आठ सौ था और चौसठ हजार सात सौ का चांदी था, लेकिन सोमवार को सोना तिरपन हजार पांच सौ का हुआ और चांदी चौसठ हजार तीन सौ रुपए की हुई। यानी आने वाले समय में सोना चांदी में फिलहाल अब गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि अब खरमास महीना शुरू होने वाला है, जिसमें शादी वगैरह के त्यौहार फेस्टिवल नहीं होते। ऐसे में सोना चांदी लोग इस समय खरीदते हैं, जिससे आने वाले चौदह जनवरी के बाद से जो फिर से शादी विवाह का समय शुरू होता है उसमें खरीदारी से बचते हैं लोग, क्योंकि उसमें ज्यादा सोना चांदी महंगा होता है। तो आने वाले 16 तारीख से लेके 14 जनवरी तक सोना चांदी की खरीदारी जमकर लोग करेंगे। फिलहाल अभी सोना चांदी सस्ता हो रहा है।
वही दोस्तों यूपी बोर्ड की डेट शीट के बारे में जान लीजिए, क्योंकि यूपी बोर्ड के प्रैक्टिकल 16 से 28 फरवरी तक होगा। हाई स्कूल और इंटर बोर्ड परीक्षाएं मार्च में होंगी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें अब प्रैक्टिकल परीक्षाओं की डेट तो घोषित हो गई है। लगभग अट्ठावन लाख से ज्यादा स्टूडेंट इस बार परीक्षा देंगे। दसवीं और बारहवीं प्रायोगिक परीक्षाएं सोलह से अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार तेईस के बीच आयोजित किए जाने के लिए प्रस्तावित किया गया है। और आपको बता दें इसी के बाद मार्च महीने में एग्जाम होने वाला है और मार्च के पहले सप्ताह से ही विद्यालय में परीक्षाएं प्रारंभ हो जाएंगी। सो दोस्तों ये कुछ अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। आई होप आपको पसंद आया होगा। ऐसी जानकारी, ऐसे अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।